नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल प्लानेट ओफ टेल्स पर अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मुंसी प्रेम चन्जी की खुब्सुरत रचनाओं मैं से एक एद गहा तो आईए सुनते हैं रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद एद आई है कितना मनोहर कितना सोहाबना प्रभाव है बिक्षों पर अजीव हरियाली है खेतों में कुछ अजीव रौनक है आसमान पर कुछ अजीव लालिमा है आज का सूर्य देखो कितना प्यारा कितना शीतल है यानि संसार को ईद की बधाई दे रहा है गौव में कितनी हल्चल है ईदगा जाने की तैयारियां हो रही है किसी के कुर्टे में बटन नहीं है और उसके घर से सुई धागा लेने दोड़ा जा रहा है किसी के जूते कड़े हो गए है उनमें तेल डालने के लिए तेली के घर पर भागा जाता है जल्दी जल्दी बैलों को सानी पानी दे दे दे, ईदगा से लोटते लोटते दो पहर हो जाएगी तीन कोस का पैदल रास्ता, फिर सेकड़ों आदमियों से मिलना, भेटना, दो पहर के पहले लोटना असंभव है लड़के सबसे ज़्यादा प्रसंद है, किसी ने एक रोजा रखा है, वह भी दो पहर तक, किसी ने वह भी नहीं, लेकिन ईदगा जाने की खुशी उनके हिस्से की चीज है रोजे बड़े बुडों के लिए होंगे, उनके लिए तो ईद है, रोज ईद का नाम रखते थे, आज वह आ गई, अब जल्दी पड़ी है कि लोग ईदगा क्यों नहीं चलते इन्हें ग्रस्ती की चिंताओं से क्या प्रियोजन, सिवईयों के लिए दूद और शक्कर घर में है या नहीं, इनकी बला से, ये तो सिवईयां खाएंगे वह क्या जाने कि अबबाजान क्यों बदहवास चौधरी कायम अली के घर दोड़े जा रहे हैं उन्हें क्या खबर के चौधरी आँखे बदलने, तो ये सारी एद मुहर्म हो जाए उनकी अपनी जेवों में तो कुबिर का धन भरा हुआ है बारबाजेव से अपना खाजाना निकालकर गिनते हैं और खुश होकर फिर रख लेते हैं महमूद गिनता है एक, दो, दस, बारह, उसके पास बारह पैसे हैं मोसिन के पास एक, दो, तीन, आठ, नौ, पंद्रह पैसे हैं इन्ही अनि गिनती पैसों में अनि गिनती चीज़ें लाएंगे खिलोने, मिठाईया, बिगुल, गैन और जानी क्या-क्या और सबसे ज़्यादा प्रसन है हामिद वह चार-पान साल का गरीब सूरत दुबला पतला लड़का जिसका बाप गत वर्स हैजे की भैंट हो गया और मा न जाने क्यों पीली होती होती एक दिन मर गई किसी को पता क्या बीमारी है कहती तो कौन सुनने वाला था उसके अबबा जान रुपई कमाने गए हैं बहुत सी थेलियां लेकर आएंगे अम्मी जान अल्ला मिया के घर से उसके लिए बड़ी बड़ी अच्छी चीजे लाने गई है इसलिए हामिद प्रसन है आशा तो बड़ी चीज है और फिर बच्चों की आशा उनकी कलपना तो राई का परवत बना लेती है हामिद के पाउ में जूते नहीं है सिर पर एक पुरानी धुरानी टोपी है जिसका गोटा काला पढ़िया है फिर भी वह प्रसन है जब उसके अबबा जान थेलियां और अम्मी जान नियामते लेकर आएंगी तो वह दिल से अर्मान निकाल लेगा तब देखेगा मुहसिन, नूरे और सम्मी कहां से उतने पैसे निकालेंगे अब हागिन अमीना अपनी कोटरी में बैठी रो रही है आज इद का दिन उसके घर में दाना नहीं आज आविद होता तो क्या इसी तरह इद आती और चली जाती इस अंदकार और निराशा में वह डूबी जा रही है किसने बुलाया था इसने गोड़ी इद को इस घर में उसका काम नहीं लेकिन हामिद उसे किसी के मरने जीनने से क्या मतलब उसके अंदर प्रकाश है बाहर आशा बिपत्ती अपना सारा दल बल लेकर आए हामिद की आनंद भरी चित्वन उसका विद्धवन्स कर देगी हामिद भीतर जाकर दादी से कहता है तुम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले आँगा बिलकुल न डरना अमीना के दिल कचोट रहा है गाउं के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे हैं हामिद का बाप अमीना के सिवा और कौन है उसे कैसे अकेले मेले जाने दे उस भीड़ भाड से बच्चा कहीं खो जाये तो क्या हो नहीं, अमीना उसे यो न जाने देगी नन्ही सी जान, तीन कोस चलेगा कैसे पैर में छाले पड़ जाएंगे, जूते भी तो नहीं है वह थोड़ी थोड़ी दूर पर उसे गोद में ले लेती लेकिन यहां सिवईया कौन पकाएगा पैसे होते तो लोटते लोटते सब सामगरी जमा करके चटपट बना लेती, यहां तो घंटों चीज़े जमा करते लगेंगे मांगे काई तो भरोसा ठहरा, उस दिन फहीमन के कपड़े सिले थे आठ आने पैसे मिले थे, उस अठनी को इमान की तरह बचाती चली आती थी इसी इद के लिए, लेकिन कल गौालन सिर्प सवार हो गई तो क्या करती हामिद के लिए कुछ नहीं है, तो दो पैसे का दूद तो चाहिए ही अब तो कुल दो आने पैसे बच रहे हैं, तीन पैसे हामिद की जेम में, पांच अमीना के बटवे में यही तो विसात है, और एद का अतियोहार, अल्ला ही बेड़ा पार लगावे धोबन और नाएन और महतरानी और चुड़े हारिन सभी ही तो आएंगी, सभी को सिवईया चाहिए और थोड़ा किसी को आँखों लग नहीं लगता, किस किस के मुँँ में चुराएगी और मुँ क्यों चुराएग सालवर का अतियोहार है, जिन्दगी खेरिया से रहे, उनकी तकदीर भी तो उसी के साथ है बच्चे को खुदा सलामत रखे, ये दिन भी कट जाएंगे गाउं से मेला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था कभी सब के सब दोड़ कर आगे निकल जाते, फिर किसी पिड़ के नीचे खड़े होकर साथ वालों का इंतिजार करते ये लोग क्यों इतना धीरे धीरे चल रहे हैं हामिद के पैरा में तो जैसे पर लग गए है, वो कभी ठक सकता है शहर का दामन आ गया, सड़क के दोनों और अमीरों के बगीचे हैं पक्की चार दीवारी बनी हुई है, पिड़ों में आम और लीचें लगी हुई है कभी कभी कोई लड़का कंगडी उठा कर आम पर निशाना लगाता है माली अंदर से गाली देता हुआ निकलता है लड़के वहाँ से एक फलांग पर है, खूब हस रहे है माली को कैसा उल्लू बनाया है बड़ी बड़ी इमारतें आने लगे, यह अदालत है, यह कॉलेज है, यह क्लब घर है इतने बड़े कॉलेज में कितने लड़के पढ़ते होंगे सब लड़के नहीं है, जी बड़े बड़े आदमी है, सच उनकी बड़ी बड़ी मूचे है, इतने बड़े हो गए अभी तक पढ़ने जाते है न जाने कव तक पढ़ेंगे और क्या करेंगे इतना पढ़कर हामिद के मदरसे में दो तीन बड़े बड़े लड़के हैं बिलकुल तीन कोडी के रोज मार खाते हैं काम से जी चुराने वाले इस जगे भी उसी तरह के लोग होंगे और क्या कलब घर में जादू होता है सुना है यहां मुर्दों की खोपड़ियां दोड़ती है और बड़े-बड़े तमाशे होते हैं पर किसी को अंदर नहीं जाने देते हैं और वह शाम को साहाब लोग खेलते हैं बड़े बड़े आदमी खेलते हैं मूच्छो दाड़ी बाले और मैमे भी खेलती हैं सच हमारी अम्मा को यह कह दो क्या नाम है बैट तो उसे पकड़ ही न ले सके घुमाते ही लुड़क जाए महमूद ने कहा हमारी अम्मी जानका तो हाथ कापने लगे अल्ला कसम मौहसिन बोला चलो मनो आटा पीस डालती हैं जरा सब बैट पकड़ लेंगी तो हाथ कापने लगेंगे सेकड़ों घड़े पानी रोज निकालती है पांच घड़े तो मेरी भेंसी पी जाती है किसी मैम को एक घड़ा पानी भढ़ना पड़े तो आँखों तले अंधेरा चा जाए मोहसिन हाँ उच्छल कूद तो नहीं कर सकती है लेकिन उस दिन मेरी गाय खुल गई थी और चौदरी की खेट में जा पड़ी थी अम्मा इतना तेज दौणी कि मैं उन्हें न पास सका सच आगे चले हलवाईयों की दुकाने शुरूई हुई आज खूब सजी हुई थी इतनी मिठाईया कौन खाता है देखो न एक-एक दुकान पर मनों होंगी सुना है रात को जिन्नात आकर खरीद ले जाते हैं अभा कहते थे कर अदी रात को एक आद्मी हर दुकान पर जाता है और जितना माल बच्चा होता है वा तुलबा लेता है और सचमुच के रुपए देता है बिल्कुल ऐसे ही रुपए हामिद को यकीन ना आया ऐसी रुपए जिन्नात को कहां से मिल जाएंगे मौसिन ने कहा जिन्नात को रुपए की क्या कमी जिस खजाने में चाहे चले जाएं लोग के दरवाजे तक उन्ने नहीं रोक सकते जनाब आप हैं किस फेर में हीरे जवारा तक उनके पास रहते हैं जिससे खुश हो गए उसे टोकरों जवारा दे दिये अभी यहीं बैटे हैं पांच मिनट में कलकत्ता पहुंच जाए हामिद ने पूछा जिन्नात बहुत बड़े बड़े होते हैं महसिन एक-एक सिर आस्मान के बरावर उताए जी जमीन पर खड़ा हो जाए तो उसका सिर आस्मान से जा लगे मगर चाहे तो एक लोटे में घुश जाए हामिद लोग उन्हें कैसे खुश करते होंगे कोई मुझे या मंतर बता दे एक जिन्न को खुश कर लूँ मुहसिन अब यह तो मैं नहीं जानता लेकिन चौधरी साहब के काबू में बहुत से जिन्नात हैं कोई चीच चोरी हो जाए तो चौधरी साहब का उसका पता लगा देंगे और चोर को नाम बता देंगे जुम्राती का बच्वा उस दिन खो गया था तीन दिन हैरान हुए कहीं नहीं मिला तब जख मार का चौधरी के पास गए चौधरी ने तुरंत बता दिया कि मवेशी खाने में है और वहीं मिला जिन्नात आकर उन्हें सारे जहान की खवर दे जाते हैं अब उसकी समझ में आगया कि चौधरी साहब के पास क्यों इतना धन है और क्यों उनका इतना सम्मान है आगे चले यह पुलिस लाइन हैं यहीं सब कांस्टेवल कवायत करते हैं रैटन रात को बिचारे गुम गुम का पहरा देते हैं नई चोरियां हो जाए मुहसिन ने प्रतिवाद किया यह कांस्टेवल पहरा देते हैं तभी तुम बहुत जानते हो अजी हजरत यह चोरी करते हैं शहर के जितने चोर डाकूं है सब इन से मिले रहते हैं रात को यह लोग चोरां से तो कहते हैं चोरी करो और आप दूसरे महलना में जाकर जाकते रहो जाकते रहो पकारते हैं तभी इन लोगों के पास इतने रुपए आते हैं मेरे मामु एक थाने में कांस्टेवल है बीस रुपए महीना पाते हैं लेकिन पचास रुपए घर भेजते हैं अल्ला कसम जिसमें अपनी बदनामी न हो और नौकरी न चली जाया। हामिद एक सो तो पचास से ज़्यादा होते हैं। संतोष और धहरे में मगन चला जा रहा था। पच्चों के लिए नगर की सबी चीज़े अनौकी थी। जिस चीज़ की और ताकते ताकते ही रह जाते। और पीचे से बार-बार हॉर्ण की अवाज होने पर भी न चेतते। हामें तो मोटर के नीचे जाते जाते बचा। सहसा इदगान जराई। उपर इमली के घने ब्रिक्षों की चाया है। नीचे पका फर्ष है जिस पर जाजम बिचा हुआ है। और रोजेदारों की पंक्तियां एक के पीछे एक न जाने कहां तक चली गई है। पक्की जगत के नीचे तक जहां जाजम भी नहीं है। नए आने वाले आकर पीछे की कतार में खड़े हो जाते हैं। आगे जगे नहीं हैं यहां कोई धन और पद नहीं देखता। इसलाम की निगा में सब बराबर हैं। इन ग्रामीडों ने भी बुजू किया और पिछली पक्ती में खड़े हो गए। कितना सुन्दर संचालन हैं, कितनी सुन्दर व्यवस्ता हैं। लाकों सिरे एक साथ सिजदे में जुक जाते हैं। फिर सब के सब एक साथ खड़े हो जाते हैं, एक साथ जुकते हैं और एक साथ घुटनों के वल बैट जाते हैं। कई बार यही क्रिया होती हैं जैसे बिजली की लाखों बत्तियां एक साथ प्रदीब धों और एक साथ भुज जाएं। यही क्रम चलता रहा कितना अपूर्व द्रिश्य था जिसकी सहमूही क्रियां विस्तार और नंतता हिर्दय को स्रध्धा गर्व और आत्मानंद से भड़ देती थी मानो भ्रात्यत्यों का एक सुत्र इन समस्ता आत्मा को एक लड़ी में प्रोय हुए है महसिन कहता मेरा विस्ती रोज पानी दे जाएगा सांसा मेरे महमूद और मेरा सिपाही घर का पहरा देगा और चोर आएगा तो फौन बंदुक से फिर कर देगा नूरे और मेरा बकील खू मुकद्दमा लड़ेगा सम्मी और मेरी धुबन रोज कप्रे धोईगी हामिद खिलोने की निंदा करता है मिट्टे ही के तो है गिरे तो चकना चूर हो जाएं लेकिन लल्चाई हुई आँखों से खिलोनों को देख रहा है और चाहता है कि जरा देर के लिए उन्हें हाथ में ले सकता उसके हाथ अनाया से लपकते हैं लेकिन लड़के इतने त्यागी नहीं होते हैं विशेस का अभी नया शौक है हामिद लल्चाटा रह जाता है खिलोने के बाद मिठाईयां आती हैं, किसी ने रेवड़ियां ली हैं, किसी ने गुलाब जामून, किसी ने सोहन हलवा, मज़े से खा रहे हैं हामिद बिरादरी से प्रत्थक है, अभागे के पास तीन पैसे हैं, क्यों नहीं कुछ लेकर खाता, लल्चाई आँखों से सब की योड़ देखता है महसिन कहता है, हामिद रेवड़ी ले जा कितनी खुश्वुदार हैं, हामिद को संदे हुआ, ये किबल कुरूर बिनोध है महसिन इतना उदार नहीं है, लेकिन ये जानकर भी वह उसके पास जाता है महमूद दोने से एक रेवड़ी निकाल कर हामिद की ओर बढ़ाता है हामिद हाथ फैलाता है महमूद नूरे और समी खुख तालिया बजा बजाकर हसते हैं हामिद खिसी आ जाता है महमूद अच्छा आपकी जरूर देंगे हामिद अल्ला कसम लेजा हामिद, रखे रहो, क्या मेरे पास पैसे नहीं है सम्मी, तीन ही पैसे तो है, तीन पैसे में क्या क्या लोगे महमूद, हमारे गुलाब जामून ले जा, हामिद मुहसिन बदमास है हामिद मिठाई कौन बड़ी नेमत है किताम में इसकी कितनी बुराईया लिखी है मुहसिन लेकिन दिल में कह रहे होंगे कि मिले तो खा लें अपने पैसे क्यों नहीं निकालते महमूद हम समझते हैं इसकी चाला की जब हमारे पैसे खर्च हो जाएंगे तो हमें लल्चा लल्चा कर खाएगा मिठाईयों के बाद कुछ दुकाने लोही की चीजों की कुछ गिलट और कुछ नकली गहनों की लड़कों के लिए यहां कोई आकरशन न था वे सब आगे बढ़ जाते हैं हामित लोही की दुकान पर रुक जाता है कई चिम्टे रखे हुए थे उसे खयाल आया दादी के पास चिम्टा नहीं है तबे से रोटियां उतारती हैं तो हाथ जल जाता है अगर वह चिम्टा ले जाकर दादी को दे दे तो वह कितना प्रसन नहोंगी फिर उनकी उंगलियां कभी नजलेंगी घर में एक काम की चीज हो जाएगी खिलोने से क्या फाइदा? वे अर्थ में पैसे खराब होते हैं जरा देर ही में तो खुशी होती है फिर तो खुलोने को कोई आँख उठा कर नहीं देखता या तो घर पहुंसते पहुंसते टूट फूट बराबर हो जाएंगे या छोटे बच्चे जो मेले में नहीं आए हैं जिद करके ले लेंगे और तोड डालेंगे चिम्टा कितने काम की चीज है रोटियां तबे से उता लो चूले में सेंक लो कोई आग मांगने आए तो चटपट चूले से आग निकाल कर उसे दे दो अम्मा बिचारी को कहां फुरसत है कि बाजार आएं और इतने पैसे ही कहां मिलते हैं रोज हाथ जला लेती हैं हामित के साथ ही आगे बढ़ते गए सबील पर सबके सब शर्वत पी रहे हैं देखो सब कितने लालची हैं इतनी मठाईया ली मुझे किसी ने भी न दी उस पर कहते हैं मेरे साथ खेलो मेरे यह काम करो अब अगर किसी ने कोई काम करने को कहा तो पूछूंगा खाएं मिठाईया आप मुझ सड़ेगा फोड़े पंसिया निकलेंगे आप ही जवान चटूरी हो जाएगे तब घर से पैसे चुराएंगे और मार खाएंगे किता में जूटी बात है थोड़ी लिखी है मेरी जवान क्यों खराब होगी अम्मा चिम्टा देखते ही दोड़कर मेरे हाथ से ले लेंगी और कहेंगी मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिम्टा लाया है कितना अच्छा लड़का है इन लोगों के खिलोने पर कौने ने दुआएं देगा बड़ों की दुआएं सीधे अल्ला की दरवार में पहुंचती है और तुरंट सुनी जाती है मेरे पास पैसे नहीं है तबी तो मुहसिन और महमूद यों मिजाज दिखाते है मैं भी इन से मिजाज दिखाऊंगा खेलें खेलोने और खाएं मिठाई है मैं नहीं खेलता खेलोने किसी का मिजाज क्यों सहूँ मैं गरीब सही किसी से कुछ मांगने तो नहीं जाता आखिर अबबा जान कभी ना कभी आएंगे अम्मी भी आएंगी फिर इन लोगों से पूछँगा कितने खिलोने लोगे एक एक को टोकरियों खिलोने दूँ और दिखा दूँ कि दोस्तों के साथ इस तरह का सुलुक किया जाता है यह नहीं कि एक पैसी की रिवडिया ली तो चड़ा चड़ा कर खाने लगे सब के सब कहूब थूब हसेंगे कि हामिद ने चिमटा लिया है हसें मेरी बला से उसने दुकानदार से पूचा यह चिमटा कितने का है दुकानदार ने उसकी और देखा और कोई आदमी साथना देख कर कहा तुम्हारे काम गाद नहीं जी बिकाव है के नहीं बिकाव क्यों नहीं है और यहां क्यों क्यों लाद कर लाया हूं तो बताते क्यों नहीं क्या पैसे का है छे पैसे लगेंगे हामिद का दिल बैट गया ठीक ठीक पांच पैसे लगेंगे लेना हो तो लो नहीं तो चलते बनो हामिन ने कलेजा मजबूत करके कहा तीन पैसे लोगे यह कहता हुए वो आगे बढ़ा कि दुकानदार की घुड़किया ना सुनने पड़े लेकिन दुकानदार ने घुड़किया नहीं दी बुला का चिम्टा दे दिया हामिन ने उसे इस तरह कंदे पर रखा कर कहा जर अपना भिष्टी जमीन पर गिरा दो सारी पसलिया चूर चूर हो जाए बच्चू की महमूद बोला तो यह चिम्टा कोई खिलोना है हामिन खिलोना क्यों नहीं अभी कंदे पर रखा बंदुक हो गई हाथ में ले लिया फकीरों का चिम्टा हो गया चाहूं तो इससे मजीरे का काम ले सकता हूं एक चिम्टा जमा दूं तो तुम लोगों के सारे खिलोनों की जान निकल जाए तुमारे खिलोने कितना ही जोर लगाए मेरे चिम्टे का बाल भी बांका नहीं कर सकते मेरा भादो शेर है चिम्टा सम्मी ने खंजरी ली थी प्रभावित होकर बोला मेरी खंजरी के बदलोगे दो आनी की है हामिर ने खंजरी की और अपिक्षा से देखा मेरा चिम्टा चाहे तो तुमारी खंजरी का पेट फार दे बस एक चमड़ी की जिल्ली लगा दी धबडब बोलने लगी जरा सा पानी लग जाए तो खतम हो जाए मेरा भादो चिम्टा आग में, पानी में, आंधी में तूफान में बराबर डटा खड़ा रहेगा चिम्टे ने सभी को मोहित कर लिया अब पैसे किसके पास धरे हैं, फिर मेले से दूर निकलाए हैं, नौक कब के बजगे, धुप तीज हो रही है घर पहुँचने की जल्दी हो रही है, बाप से जिद्वी करें तो चिम्टा नहीं मिल सकता हामिद है बड़ा चालाग, इसी लिए बदमाश ने अपने पैसे बचा रखे थे अब बालकों के दो दल हो गए है, मोहसिन, महमूद, सम्मी और नूरे एक तरफ है, हामिद अकेला दूसरी तरफ शास्तार्थ हो रहा है, सम्मी तो विधर्मी हो गया है, दूसरे पक्ष से जा मिला, लेकिन मोहसिन, महमूद और नूरे भी हामिद से एक एक दो दो साल बड़े होने पर भी हामिद के आग हातों से आतंकित हो उठे है, उसके पास न्याय का बल है और नीती की शक्ती है, एक और मिटी है, दूसरी और लोहा, जो इस वक्त अपने को फॉलात कह रहा है, वो अजे है, घातक है, अगर कोई शेर आ जाए, तो मिया भिष्टी के चक्के छूट जाए, मिय सिपाही मिटी की बंदु छोड़ कर भागें, बकिल सहाब की नानी मर जाए, चोगे में मूँ छिपा कर जमिन पर लेट जाए, मगर यह चिम्टा, यह बहादूर यह रुस्त में हिंद लपक का शेर की गर्दन पर सबार हो जाएगा और उसकी आँखे निकाल लेगा, मोहसि परास हो गया, पर महमूद ने कुमक पहुचाई, अगर बच्चा पकड़ जाए, तो अदालत में बंदे बंदे फिरेंगे, तब तो वकिल सहाब के पैरों पढ़ेंगे, हामिद इस प्रबल तर्क का जबाब ना दे सका, उसने पूचा हमें पकड़ने को नाएगा, नूरे क्या बिचारे, मुहसिन को एक नई चोट सूज गई, तुम्हारे चिम्टे का मौ रोज आग में जलेगा, उसने समझाता कि हामिद ला जबाब हो जाएगा, लेकिन यह बात ना हुई, हामिद ने तुरंत जबाब दिया, आग में बहादुर ही कूदते हैं जनाब, तुम्ह मारा चिम्टा तो बावर्ची खाने में जमीन पर पढ़ा रहेगा, इस तर्क ने संबी और नूरे को भी सजीब कर दिया, कितने ठिकाने की बाद कई है पट्थे ने, चिम्टा बावर्ची खाने में पढ़ा रहने के सिबा और क्या कर सकता है, हामिद को कोई फड़कता हु जबाब ना सूजा और उसने धांदली शुरू की मेरा चिम्टा बावर्ची खाने में नहीं रहेगा बकील साहब कुर्सी पर बैठेंगे तो जाकर उना जमीन पर पटक देगा और उनका कानून उनके पेट में डाल देगा बात कुछ बनी नहीं खासी गाली गलोज थी लेकि पानून मुह से बाहर निकलने वाली चीज है उसको पेट के अंदर डाल दिया जाना बेत कुछ बात होने पर भी कुछ नयापन रखती है हामिद ने मैदान मार लिया उसका चिम्टा रुस्त में हिंद है अब इसमें महसेन महमूर नूरे सम्मी किसी को भी आपती नहीं हो सक हामिद ने तीन पैसे में रंग जमा लिया सची तो है खिलोनों का क्या है भरोसा तूट फूट जाएंगे हामिद का चिम्टा तो बना रहेगा बर्सों संदी की शर्तें तै होने लगे मोसिन ने करा जर अपना चिम्टा दो हम भी देखें तुमारा यह भिस्ती लेकर देख किये हामिद को इन शर्तों को मानने में कोई आपती न थी चिम्टा बारी बारी से सबके हाथ में गया और उनके खिलोने बारी बारी से हामिद के हाथ में आए कितने खुबसूरत खिलोने है हामिद ने हाने वालों के आसु पहुचे मैं तुम्हें चिडा रहा था सच ये चिम्टा भला इन खिलोने की क्या बराबरी करेगा मालूम होता है अब बोले अब बोले लेकिन महसिन की पार्टी को इस दिलासे से संतोस नहीं हुआ पड़े अमा जरूर कहेंगी कि मेले में ये मिट्टी के खिलोने मिले हामिद को सुईकार करना पड़ा कि खिलोनों को देखकर किसी की मा इतनी खुश न होंगी जिसनी दादी चिम्टे को देखकर होंगी तीन पैसे ही तो मैं उसे सब कुछ करना था और उन पैसों के इस उपयोग पर पच्टावी की बिल्गुत जरूरत ना थी फिर अब तो चिम्टा रुस्त में हिंध है अब सबी खिलोनों का बादसा है रास्ते में महमूद को भूंग लगे उसके बाप ने केले खाने को दिये महमूद ने केवल हामित को साजी बनाया उसके अन्यमित्र मोह ताकते रहे गए यह उस चिम्टे का प्रसाथ था ग्यारे बजे गाओं में हलचल मच गई मेले बाले आ गए महसिन की छोटी बेहन ने दोड़कर भिस्ती उसके हाथ से छीन लिया और मारे खुशी के जा उचली तो मिया भिस्ती नीचे आ रहे और सुरलोक से धारे इस पर भाई बेहन में मार पीट हुई दोनों खूब रोए उनकी अम्मा यह शोर सुनकर बिगणी और दोनों को उपर से दो-दो चांटे और लगाए मिया नूरे के बकील के अंत उनके प्रितिष्ठा नुकूल इससे जादा गौरम मैं हुआ बकील जमीन पर या ताक पर तो नहीं बैठ सकता उसकी मर्यादा का विचार तो करना ही होगा दीबार में खुटियां गाड़ी गई उन पर लकड़ी का एक पट्रा रखा गया पट्रे पर कागज का कालिन बिचाए गया बकील सहाब राजा भोज की तरह सियांसन पर बिराजे नूरे ने उन्हें पंखा जलना शुरू किया अदालतों में खसकी तट्टियां और बिजली के पंखे रहते हैं क्या यहां मामूली पंखा भी न हो कानून की गर्मी दिमाग पर चड़ जाएगी के नहीं बास का पंखा आया और नूरे हवा करने लगे मालूम नहीं पंखे की हवा से या पंखी की चूट से बकिल साहब स्वर्ग लोग से मृत्ति लोग में आ रहे और उनकी माटी का चोला माटी में मिल गया फिर बड़े जोर सोर से मातम हुआ और बकिल साहब की अस्ती घूरे पर डाल दी गई अब रहा महमूद का सिपाही उसे चटपट गाउं का पहरा देने का चार्ज मिल गया लेकिन पुलिस का सिपाही कुछ साधान ब्यती तो नहीं जो अपने पहरों पर चले वह पालकी पर चलेगा एक टोकरी आई उसमें कुछ लाल रंग के फटे पुराने चितरे बिचाए गए जिसमें सिपाही साभ आराम से लेटे नूरे निये टोकरी उठाई अपने द्वार का चक्कल लगाने लगे उनके दोना छोटे भाई सिपाही की तरह छोने वाले जाकते लहो पुकारते चलते हैं मगर रात तो अंधेरी ही होनी चाहिए महमूद को ठोकर लग जाती है ठोकरी उसके हाथ से छूट का गिर पड़ती है और मिया सिपाही अपनी बंदुक लिए जमीन पर आ जाते हैं और उनकी एक टांग में विकार आ जाता है महमूद को आज ग्यात हुआ कि वो अच्छा डॉक्टर है उसको ऐसा मरहम मिल गया जिसवर टूटी टांग को आनन फानन में जोड सकता है केवल गूलर का दूद चाहिए गूलर का दूद आता है टांग जबाब दे दिती है शल लिक्रिया असपल हुई तब उसकी दूसरी टांग भी तोड़ दी जाती है अब कम से कम एक जगह आराम से बैठ तो सकता है एक टांग से तो न चल सकता था न बैठ सकता था अब वह सिपाही सन्यासी हो गया है अपनी जगह पर बैठा बैठा पहरा देता है कभी कभी देवता भी बन जाता है उसके सिर का जहलरदार साफा खुरच दिया गया है अब उसका जीतना रूपान तरण चाहो कर सकते हो कभी-कभी तो उससे बाट का काम भी लिया जाता है अब मिया हामित का हाल सुनिये अमीना उसकी आवाज सुनका दोड़ी और उसे गोद में उठा कर प्यार करने लगे सहसा उसके हाथ में चिम्टा देखकर वह चौकी यह चिम्टा कहां था? मैंने मूल लिया है क्या पैसे मैं? तीन पैसे मैं अमीना ने चाती पिट ली यह कैसा बे समझ लड़का है कि दोपहर हुआ कुछ खाया न पिया लाया क्या चिम्टा सारे मेले में तुझे और कोई चीज न मिली जो यह लोहे का चिम्टा उठा लाया हामित ने अपरादी भाव से कहा तुम्हारी उंगलिया तब यसे जल जाती थी इसलिए मैंने इसे लिया बुडिया का क्रोत नंत इसनेह में बदल गया और इसनेह भी वह नहीं जो प्रग्राल होता है और अपनी सारी कसक शब्दों में बिखेर देता है यह मूख इसनेह था खुब ठोस, रस और स्वात से भरा हुआ बच्चे में कितना त्याग, कितना सदभाव और कितना विवेक है दूसरों को खिलोने लेते और मिठाई खाते देखकर इसका मन कितना ललचाया होगा इतना जब ते इससे हुआ कैसे वहां भी इसे अपनी बुडिया दादी की याद बनी रही अमीना का मन गदगद हो गया और अब एक बिचित्र बात हुई हामिद के इस चिम्टी से भी बिचित्र बच्चे हामिद ने बुड़े हामिद का पाट खेला था बुड़िया अमीना बाले का अमीना बन गए वह रोने लगी दामन फैला कर हामिद को दुआएं देती जाती थी और आंसू की बड़ी बुड़े गिराती जाती थी हामिद इसका रहसे क्या समझता कहानी सुने के लिए हमें